हम लाते हैं टॉक शोज और अनलिमिटेड इंटर्टेन्मेंट सिर्फ यूट्यूब पर अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्स्राइब नहीं किया तो अभी सब्स्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटिस्ट वीडियो के बारे में अफटेट जाने सब्स्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरिट वीडियो की तरफ जमी है सोच पे कदमों की चापें न जाने कौन पीछा कर रहा है तो इस मसले पे इतनी वहस क्यूं है अगर कप्तान शादी कर रहा है ना मिला कर उदास लोगों से बात कर खुश लवास लोगों से और चुपजाब जाके सौदिया में तू मिला कर कुछ खास लोगों से या बाद यही है आखरी के आप तशिर्फारे माँ से चोधरी बस बस अससलाम अलेकुम के बाद अर्ज किया है अरे वालेकुम असलाम दर्द के ना हो जाना मोसिन अगली लाइन मैन वांदी नहीं है आपको यह कहना जैसा इतने नलायक है तब ही तो हमारे हेड़ बने हुए है इस रहां सा बंदा पड़दा काटे ते रोटी ज्यादा खांदा वासे यह है मसूम आदमी नहीं है वा तो शुरु तो शुआरमा लेन गए ने थे शुआरमा वो पैक कर रहे है ते ठरो मिन मूह ते वह लैंदे तेलिफुन किया ओडिल पे उने कहते भी तीन क्लों कड़ाई बारा नान राइता सलाथ गाजर कहलवा कादवास थे अलावास थे जाहिए दबाद साथ यह आपने बिल्कुल वो हरकत की है कि जेक मेंधी के ओपर खांदान में सब खुश होते हैं और नाच रहे होते हैं और बीच में एक फुफवाय कहती है जिए जब बाची जिन्दा हों देते किन्ना नच्टे तुफानी बारश ओड़ी है तुफान है प्यास बाद से पीज़ा लाइंच लेके ने पीज़ा कह रहा है कि भाज़न आप शादी शुदा है कि अंदर बेटा सोच इस तुफानी बारश में कोई माँ अपने बेटे को बेचती है अपने आज के एमानों को बलाना शुरू करते हैं दोनों मैमान खास तौर पर कराची जश्रीफ लाइं में हैं पहले साहब जो हैं वो सीनर एग्जेक्टिव वाइस प्रेजेंट है पाकिस्तान तरी के इनसाफ सिंद के और इससे पहले बाकिस्तान मुस्लिमी काफ के अंदर भी थे चीफ मिनिस्टर सिंद के भी वो एडवाइजर रह चुके हैं एक जमाने में आप सब की तालियों में जनाम हलीम आदिल शेय। को भी अपना शौक पाया आप सब की तालियों में महतरमा जारा तरीन शासी सिचुएशन थी उस पेक्शेर है वो बाइजन के लिए जी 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 आदल साब पहले भी हमारे यहां तश्रीव लाए थे जी बिलकुल हाँ जी ते ओदों दा साड़ है कि मुबाइल को मुआ है जी जी वो लोग है जो मुबाइल बांटते हैं जिते चुक चुक के तरने उठा गए हैं दरने उठा गए हैं नारे वजब जा गए हैं और लीडर हड़ा गए हैं क्यूंकि आज मजाग राद में जारा जी और हलीम शेख साब आजा है सर मेरा शेर और ताना नहीं है मेरा शेर हलीम भाई के लिए क्यूंकि मदद करते हैं लोगां दी ते ममी करद करना चाहरे हैं मेरी शादी करवाद हो आपको खुदा का वावादा मेरी मेरा ग्राज्युेशन मकमल नहीं हुआ ग्राज्युेशन कि स्पैलिंग क्यों होती है? ग्राज्युेशन के जी ख़ड़ा पेश O अब जाण्य miraculous है आपने वैसे एक शेर इनको सनाया हलीम साब को तो ये क्या वज़ा है इसकी कि रड़की कासी में क्या पूल्स लाके हर कार्च बढ़ जांदे ना अच्छा देखो ना मेरे गालों को मैं मुझरम यह दें देने लोगानों कि आपको है मुझरम दे देने पूल्स नो किसे वे आवे फ्रीज़ा देने सारा कुछ कर देने हम दर्दी कर देने हैं सर गुर्बा की मदद करते हैं अजी मैंनो ते शाका खाहां साथ ना तीजा भी इनना ने करवाया गए देख साब इसको तो स्लियर करी आप इनको शके ही कर सकते हैं मेरा खाल civil होगा तो बता देंगी हम आपको कोई फिल्म नहीं है अभी जितना इल्म आपको इतना इल्म हमें है पर अपको पेगाम ढ near के होने का फायदा नहीं पेगाम भेजा है उतने हिल्म है वो ही सच है वो ही हकीकत है सर ये बताएं धरने में आप लोग आए खास तोर पे लहौर और पहले तो ये कि जो वहाँ पे एक हमने देखा कि सब अकठे बैट गए जो के कभी ना बैटने थे दूसरा ये कि धरने में ती दूर से आए लेकिन लोग क्यों नहीं आए लेकिन लोग लोग भी आए असल एक वज़ा है ना के लाज़ी बात है कि मैं समझता हूँ कि हमारा वर्कर तो इसलिए नहीं आया है कि उसको पता था हमने दो मसले अतन एक बड़े कौस के लिए सब बैठ गये गो कि अलग अलग वक्त में बैठे लिडर्शिप हमारी लेकिन हम लोग आए लेकिन वर्कर जो था वो जैनी तोर पर तयार नहीं था कि जहां कंटेनर पर जरदारी साबों का हमने नहीं जाना हो तो मगर कोई सिर्फ वैसी बंदा मैं बताओ जलसा आयाम नहीं था ये एक इतजाज था मगर इतजाज में कोई बंदा वैसी फॉर्मालिटी के तौर पर ये को दो तीन अजार बंदे अपने बहुत लोग थे ताकि बहुत लोग तो लगे मतलब आप लोग ने आके वहाली हरकत की है कि प्रोग्राम में शिर्कत भी कर ली और ठंडी जुकते भी करनी था ने जी हम आये जितने देखे इतजाज जलसा याम नहीं होता है इतजाज फजाज होता है फिर उसके लिए बहुत लोग थे इतजाज के हिसाब और दूसरा ये कुछ ग्राउंड तो था नहीं वो मैसेच चला गया चाहे प्रेशर पढ़ा हो या ना पढ़ा हो प्रेशर तो पढ़ता है प्रेशर नहीं निकल सकते प्रेशर पढ़ता है वो चार साल से उनमें नहीं पढ़ा उपढ़ गया ना हो चलागे बड़े वाले जारा आप अमेरिका में काफी अरसा रही और पाकिस्तान में भी रही है पहले तो ये बताएए कि आप कौन सा वाला पार्ट जादा मिस्ट करती है ट्रम्प वाला अमेरिका या हमारे वाला पाकिस्तान पाकिस्तान अब गिल चाहता है वापिस जाने के के नहीं करी बट दिल तो चाता है अब वहां बड़े हुए है लोग याद आते हैं अमेरिका मतलब अप्टरम्प देखकु को अमेरिका में तो आब उतना ही रिडिकियूस लगता है जैसे हमारे पॉलिटिक्स लगता अच्छा याई हम बराबर होगे ना उनके उनको मेरे खाल से अमेरिका को अब थोड़ा और रिडिकिलस होने की जरूरत है नहीं मगर तक्रीबन अब यह प्रिटी माच ना नू शेक साफ अमेरिका के मकाबले का आगे आप मौडलिंग बहुत जंग एज में आपने शुरू कर दी यह क्या शौक था आपको यह एक्सिडेंटली हुआ था विजट पर और आपने उस एक्सिडेंट को फिर आगे चलने दिया अच्छली उस वक्त फिर तीन चार मेने के लिए मैं यहां पर जाएगी इनको में अपनी एक्सेज बता चुकी यह आपसे बाते कर रहे थे तरही तो मैंने आपको बता दिया 15 साल मैंने 50 साल पहले है आपको तो पीछे हम छोड़ कर आये थे कि आप त्यारी करें अपनी अंदर आने की आप यह किस काम पर लगए तो करें सोचें आप उनके इंट्रिव्यू के बारे में क्यों फिकर्मन थे आप मेरिट है अच्छा रहना चाहते हैं आप और टीवी के ऊपर क्यों ऐसी अरकते करें काफ लिक से तो गएसे हैं अब आप चाहते हैं कि आप घर से भी जाए जिस तुसी अरकत कीती है ना आज तुसी बरफले पटे दे बाहर सहुना जी आप कराची वापस जाएंगे कराची किस मूर से जाओगे तो यह कुछ इस किसम का आलम हो जाएगा आपने भी कराची वापस जाना है तो इन्होंने आपस फ्लाइट नमबर तो नहीं पूछा नहीं जी मकान का नमबर पूछा है इतनी बातें नहीं हुई इतनी बातें नहीं अभी यह स्रफ शूरू है तो हमने बुला लिया वो मुझे कोई सवाल कर रहा था वाउनेस कि यह सुन रहे थे अच्छा वैसे आपको यह बता चलू कि यह कोई पॉलिटेशन इतना पसंद नहीं करती है बहुत अच्छी बात है बहुत अच्छी बात है अजी हुर करती है यह और नहीं पॉट डालने का है प्रोग्राम आपका अजब इतने प्रॉब्लम्स होते हैं किसी चीज से और अगर वोकल होते हैं तो फिर आई थेंग के वोट जरूर डालना चाहिए जी मैं डालेंगी और कोई सोचा हुए आपने कोई प्रोग्राम बने किस पार्टी की तरफ रुजान हो रहे हैं नहीं मैं पार्टी वाली चीजों में बिलीव नहीं करते हैं किसी को तो डालेंगी न वोट वो जो देंगे I think people should run on issues not parties नहीं मगर still you'll have to कोई एक person तो होगा और किसी इसे belong करता होगा लेकिन जब election का time आता है तो फिर आप जब locally देखते हैं कि आपके area में से कौन खड़ा हुआ है आपके area में से आपको 3-4 options ही मिलेंगी आपको जब होगा जब होगा तो फिर then I will study properly PSP मिल जाएगी PSP का दूसरा एक MQM साधी मिलेगी MQM special वाली मिलेगी PTI मिलेगी People's Party मिलेगी Noon League मिल जाएगी depending on issues depending on issues पे क्या बात परे अभी तक कोई आपका है reading किसकी issues जो है मैं जिबरान नासर की बड़ी fan जिबरान नासर की जिबरान नासर आच्छा वो independent candidate केंड़े वे से हो जिबरान नासर का वो एक्टिविस्ट है और बड़ा जबर्दस उसकी following है हमारे पास मगर आप तो यूथ की party है और यूथ कह रहा है कि वो नहीं डालना चाहरा वोट यूथ कह रहा है यूथ ही है ना मिला मतलब था कि जिबरान नासर जैसे लोगों को जो पगले की बात करते हों अवाम में रहते हों वो पुलिटकल अपनी choice की party join करें लेकि पार्टी में जाएं स्टेरिंग में जाएं उस जगा शामिल करें हमारे नौजवान बहुत जिबरान नासर तो फिल्म है बहुत सारे हमारे रात को पैट की वारफियर कर रहे होते हैं सुबा को जाके सो जाते हैं मैं चाहता हूं कि इनको party's में जाना चाहिए ultimately PTA में आना चाहिए कि तुषी गाल करते हाथ बड़े लांदे हैं जिला था कुम वरीव खारे जैस कार्ण को बलाओ फिर कार्ण को बलाओ फिर क्या करते हैं वो क्या करते हैं जाकर बेखो दूश्मनाने मेरे पिओधी हैं बटी है का कि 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 क क झाल झाल